Hello friends, welcome to my YouTube channel Professor Parag Patel. जैसे आप सबको मालूम है कि हमने एक टॉपिक रीजनिंग का स्टार्ट किया था। टॉपिक का नाम है कोडिंग डिकोडिंग। आज हम coding decoding alphabets to number उसका लेक्चर टू है। लेक्चर टू उसका रिकॉर्डिंग आप अभी देख रहे हो। लेक्चर वन में क्या था, उसमें ए टू जेड अल्फ़ाबेट्स को सीक्वेंस में नंबर दिया था, असेंडिंग नंबर थे। ए उसके लिए वन था, जेड उसके लिए ट्वेंटी सिक्स था। इन द सेम वे आज हम डिसेंडिंग ऑर्डर अगर नंबर यूज हुए हैं तो उसको कोडिंग डिकोडिंग में कैसे अप्लाई करेंगे। जैसे कि बोर्ड पर आप देख रहे हो ये अल्फ़ाबेट्स है A B C up to Z, और उसके नीचे जो नंबर्स है बहुत केयरफुली नोटिस करना। नंबर वन जेड से शुरू किया है, so one two three four five up to A उसके नीचे ट्वेंटी सिक्स है, ए उसके नीचे ट्वेंटी सिक्स है। सो आज की जो एक्सरसाइज है वो बेसिकली याद रखना है हमें, ए टू जेड अल्फ़ाबेट्स को डिसेंडिंग ऑर्डर में नंबर्स दिए गए हैं। सो ए उसके नीचे ट्वेंटी सिक्स है, जेड उसके नीचे वन है। चलो एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं। कैसे क्वेश्चन हो सकते हैं पेपर में। Exercise number one, based on original numbers, जो भी सीक्वेंस वाइज नंबर है उसी नंबर को कोडिंग में यूज किया होगा। लाइक टाइप वन उसका if J is equal to seventeen है, Q is equal to ten है, तो क्वेश्चन क्या है, then G is equal to what, कौन सा नंबर होना चाहिए। चलो सॉल्यूशन, J आप यहाँ पे देख सकते हो सर, J उसके लिए सेवनटीन नंबर यूज किया है, J उसके लिए सेवनटीन नंबर यूज हुआ है according to base on a original numbers, लेकिन डिसेंडिंग ऑर्डर सिस्टम है, समझना है।
सर क्यू उसके लिए 10 नंबर यहाँ पर है, सो क्यू उसके लिए 10 नंबर है। तो अब आपको मालूम हो गया कि जी उसका नंबर क्या होना चाहिए। सर जी उसका नंबर 20 होना चाहिए। This is a answer of G. G उसका कोडिंग डिकोडिंग 20 होना चाहिए। नाउ नेक्स्ट टाइप 2, अगर H K denoted by 1916, D U 23 6, then मुझे पी एम उसका क्या कोडिंग होना चाहिए वो फाइंड करना है। अगेन ऊपर अल्फ़ाबेट्स उसके नंबर चेक करो। एच, एच के लिए 19 नंबर है, के उसके लिए 16 नंबर है, सेम वे डी 23 नंबर है, यू 6 नंबर है। तो अब मुझे पता चल गया कि पी एम उसका कोडिंग क्या होना चाहिए, P 11 and M 14। So this is a correct answer of PM 1114. Now third type 3, अगर OPD 121123 है, ATM 26714 है, तो मुझे BOS उसका कोड फाइंड करना है। सो O ऊपर आप देख सकते हो, O उसके लिए 12 नंबर है, P उसके लिए 11 है, D 23 नंबर है। Same way A 26, T 7 and M 14 number. तो मुझे BOS उसका कोड क्या होना चाहिए? Sir B 25, O 12 number and S 8 number. So BOS उसका कोडिंग क्या हुआ? 2 5 1 2 8। तो बहुत ये इजी एक्सरसाइज थी, इसमें किसी को डिफिकल्ट नहीं होना चाहिए। जो भी ओरिजिनल नंबर्स है उसी को हमने कोड में यूज़ किया है। Simple exercise. So exercise number 2, sum of alphabet number. जो भी अल्फ़ाबेट के नंबर यूज़ हुए होंगे उसका टोटल कोडिंग में यूज़ हुआ होगा। देखते हैं, अगर G O D is equal to fifty five है, अगर C O W is equal to forty है, तो मुझे एन ओ टी उसका क्या आंसर होना चाहिए वो फाइंड करना है। चलो स्टेप बाय स्टेप डिस्कस होता है। जैसे कि आपको मालूम है जी उसके लिए 20 नंबर यूज़ होता है, ओ उसका नंबर है 12, डी 23 है, same way C O and W. लेकिन मेरा आंसर तो जी ओ डी में 55 है, तो थोड़ा एडवांस सोचना है। उन्होंने क्या किया है, ये तीनों का total 20 plus 12 plus 23 is equal to 55 होता है। Understand? Second, C O W 24 plus 12 plus 4 उसका टोटल होगा 40। तो ये 55 कैसे आया, 40 कैसे आया? बस वही सेम रूल अब मुझे एन ओ टी के लिए यूज़ करना है। पहले उसके नंबर मुझे बता दो सर। एन के लिए, एन के लिए 13 नंबर है, ओ 12 नंबर है सर, एन टी उसका नंबर 7 है। चलो नंबर तो यूज़ कर दिए हमने, अब उसका टोटल करना है। So plus plus 13 plus 12 25, 25 plus 7 32 is a correct answer. Okay friends, now we are discussing exercise number 3. Exercise 3 क्या है? Exercise 3 double of sum. जो भी अल्फ़ाबेट्स होंगे उसके नंबर होंगे, नंबर का टोटल करना है, सम करना है और फिर उसका डबल होगा कोडिंग में। देखते हैं कैसे। अगर B A G is equal to 142 है, G A P is equal to 114 है, then T O P how much? Solution B 25, A 26, G 20, ये नंबर ऊपर से आप देख सकते हो। अब सर ये 3 नंबर्स, लेकिन आंसर तो 142 है, सो वेट करो सर, पहले थोड़ा एडवांस करते हैं उसका टोटल। चलो भाई 25 plus 26 plus 20 is equal to 71 होता है। सर अभी भी 142 नहीं आया, लेकिन 71 उसका डबल कर दो, 71 उसका डबल 142 होता है।
Same way G A P numbers तैयार है, तीनों का टोटल करना है, twenty plus twenty six plus eleven, total होता है फिफ्टी सेवन, फिफ्टी सेवन का डबल वन वन फोर। तो आप देख सकते हो ये जो कोड यूज हुआ है उसका डी कोडिंग इस तरह से हुआ है। अब फाइनल जो क्वेश्चन था T O P, T seven number, O twelve number and P eleven number, seven plus twelve plus eleven is equal to thirty, thirty उसका डबल, सो टी ओ पी उसका फाइनल आंसर सिक्सटी होना चाहिए। एक्सरसाइज नंबर फोर, क्या है exercise four? Average of sum. यहाँ पर सम उसका डबल करना था, यहाँ पर जो टोटल होगा उसको एवरेज करना है। एवरेज करने के लिए टू से डिवाइड करना पड़ेगा। Let us check कैसे होता है solution. Raj is equal to twenty six है, कैसे ट्वेंटी सिक्स आया समझो, आर ए जे। अब nine plus twenty six plus seventeen करेंगे तो फिफ्टी टू होता है, लेकिन सर आंसर में ट्वेंटी सिक्स है तो फिफ्टी टू का half divide by two, so answer is twenty six हो गया twenty six. Same way D E V, D E and V, so twenty three plus twenty two plus five is equal to fifty होता है। फिफ्टी का हाफ ट्वेंटी फाइव होगा, फिफ्टी का हाफ कितना होगा, ट्वेंटी फाइव होगा। सो लास्ट जो क्वेश्चन है एच ई टी, भाई एच नाइनटीन नंबर है होता है सर, ई ट्वेंटी टू नंबर है, टी सेवन नंबर है, सो नाइनटीन प्लस twenty two plus seven total forty eight होगा डियर स्टूडेंट्स। टोटल फोर्टी एट होता है, forty eight divide by two twenty four. So exercise number four क्या है, जो भी टोटल है उसको कई बार वो लोग हाफ करके डिकोडिंग में कोडिंग में यूज़ करते हैं।
So now we are discussing exercise number 5. <clears throat> Exercise 5 क्या है? एक्सरसाइज 5 है स्क्वायर ऑफ सम। जो भी टोटल होगा नंबर्स का, उस टोटल को मैं स्क्वायर में कन्वर्ट करूंगा फाइनल आंसर के लिए। लाइक like, अगर TV is equal to 144 है, F R is equal to 900 है, तो भाई D J, D J is equal to कितना होना चाहिए? डी जे भाई सबको पसंद है, किसको पसंद नहीं है डी जे? लेकिन देखते आंसर क्या होगा। टी उसका नंबर 7 है, वी उसका नंबर 5 है, सो सेवन प्लस फाइव ट्वेल्व होगा। लेकिन आंसर अभी तो 144 है, तो तुरंत हमारे दिमाग में लाइट होना चाहिए, सर 12 उसका स्क्वायर, 12 उसका स्क्वायर होता है 144। Same way F R, F 21 number है, आर 9 नंबर है, 21 plus nine is equal to thirty, thirty उसका स्क्वायर 900 होगा। सो देख लो हो गया 900। अब आप इजीली डी जे उसकी कोडिंग डिकोडिंग कर सकते हो। डी, डी उसके लिए 23 नंबर है, जे उसके लिए 17 नंबर है, 23 प्लस 17 40 होता है, 40 का स्क्वायर 1600, 40 का स्क्वायर 1600 होना चाहिए। सो, हमने आज डिसेंडिंग ऑर्डर में अगर नंबर्स यूज़ हुए हैं अल्फ़ाबेट के, तो उसकी भी एक्सरसाइज आप इजीली सॉल्व करते हो। एग्जैक्टली जो असेंडिंग के रूल थे वही रूल्स डिसेंडिंग में यूज़ होते हैं, बस नंबर पूरे ऑपोजिट लिखे होते हैं। ऑपोजिट बोले तो ए उसके लिए नीचे 1 नहीं, डिसेंडिंग है तो ए उसके नीचे 26 आएगा, जेड उसके नीचे 26 नहीं, डिसेंडिंग है तो 1 आएगा। सो जेड से ए तक हमें जाना है number wise. Okay friends, this is a extra exercise of alphabet to numbers. जैसे कि आप बोर्ड पे क्लियरली विजन कर सकते हो कि मैंने ए बी सी डी में ascending as well as descending दोनों नंबर का यूज़ किया है। ऊपर मैंने असेंडिंग नंबर्स यूज़ किए हैं, नीचे मैंने डिसेंडिंग नंबर यूज़ किए हैं। That means order wise दोनों ऑर्डर का यूज़ यहाँ पे किया है। तो कई बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ऐसे टिपिकल क्वेश्चंस Out of the thinking of mind हटके कोई क्वेश्चन रख सकते हैं। समझना है इसका सॉल्यूशन कैसे मिलेगा, लेकिन ऐसे भी ऑप्शन अवेलेबल है, हमारे माइंड में प्रिपेयर रहना है। चलो question number one practice solve करते हैं। ए अगर वन टू सिक्स है, ओ अगर वन टू वन फाइव है, तो टी क्या होना चाहिए? ये उसके लिए आप देख सकते हो वन एंड ट्वेंटी सिक्स दोनों यूज़ होते हैं। So A is equal to one भी है, वन और ट्वेंटी सिक्स भी है। सो नंबर हो गया one twenty six. Same way O fifteen and twelve, so twelve भी लिखा है, फिफ्टीन भी यहाँ पे यूज़ हुआ है। सो टी उसका आंसर क्या होना चाहिए? तो टी उसके लिए आंसर ट्वेंटी एंड सेवन। टी उसका आंसर क्या होना चाहिए? टू जीरो सेवन। समझे आप? तो यहाँ पर क्या हुआ, असेंडिंग नंबर भी यूज हुआ, डिसेंडिंग नंबर भी यूज हुआ, दोनों का कॉम्बिनेशन है। In the same way question number two, अगर d is equal to ninety two है, y is equal to fifty है, तो भाई j क्या होना चाहिए? चलो अंदर समझो। D उसके लिए फोर एंड ट्वेंटी थ्री दोनों नंबर यूज हुए, देखो फोर भी यहाँ पर है, थ्री भी यहाँ पर है, लेकिन फोर ट्वेंटी थ्री आंसर नहीं है। अब समझना क्या हुआ है। अगर मैं आगे सोचूं कि four into twenty three, four into twenty three का आंसर होता है नाइन्टी टू। क्या आंसर मिलेगा? नाइन्टी टू। तो यहाँ पे आपको पता चला कि सर दो जो नंबर है, असेंडिंग नंबर डिसेंडिंग नंबर, दोनों का cross multiplication, that means multiplication यहाँ पर हुआ है। Same way y 25 and 2, so 25 use हुआ है, 2 यूज किया है, फिर दोनों का मल्टीप्लाई, तो सर 50 आंसर आएगा। यहाँ पे देख सकते हो 50 हो गया। तो now you can easily solve out J उसका कोड क्या होना चाहिए। Let us check J. So यहाँ पर जे उसके लिए 10 एंड 17, असेंडिंग नंबर 10 है, डिसेंडिंग नंबर 17 है, so 10 into 17 is equal to one seven zero, that is the final answer. So ये दो एक्सरसाइज में समझो, असेंडिंग नंबर डिसेंडिंग नंबर दोनों का कॉम्बिनेशन यूज हुआ है। अब ये जो लास्ट एक्सरसाइज है उसको नंबर के साथ कोई रिलेशन नहीं है, उसका नंबर के साथ कोई रिलेशन नहीं है, समझो यहाँ पर। लेकिन ऐसा भी हो सकता है कई बार, जैसे कि G O D is equal to six, D O V is equal to eight, तो भाई एलिफेंट क्या आंसर होना चाहिए। अब सॉल्यूशन समझो कौन सा ट्रिक यूज हुआ है। अब यहाँ पे नोटिस करेंगे तो G O and D, there are three letters, so three लिखा मैंने। D O V E, there are four letters, so मैंने फोर लिखा, समझना। लेकिन यहाँ पे सिक्स है तो क्या किया उन्होंने, थ्री इंटू टू हो गया सिक्स, फोर इंटू टू हो गया एट। सो ये जो लास्ट क्वेश्चन है उसमें जो लेटर्स है उसका नंबर, तो सेम वे एलिफेंट उसमें टोटल कितने लेटर्स है पहले वो समझो। One two three four five six seven eight nine, there are nine letters, into two कर दो, दैट मीन्स डबल, तो आंसर क्या होना चाहिए, eighteen number. So dear students, dear friends, हमने बहुत प्रॉपर तरीके से ये टॉपिक टू था alphabet to numbers, ascending order की एक्सरसाइज, डिसेंडिंग ऑर्डर की एक्सरसाइज एंड ये एक्स्ट्रा एक्सरसाइज भी हमने समझ ली। सो आई होप आप सबको कोडिंग डिकोडिंग उसका कंसेप्ट आपके माइंड में क्लियर हो गया होगा। टोटल थ्री टॉपिक्स थे। टॉपिक वन था alphabet to symbol, topic two था अल्फ़ाबेट टू नंबर्स। अब लास्ट जो टॉपिक बाकी है topic number three alphabet to alphabets, उसका video in a short time Parag sir upload करने वाले हैं। अगेन सबको मेरा एक रिक्वेस्ट है, आप तो खुद ये यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करके बैठे हो, उसको लाइक भी किया है, जितना बन सके उतना ये यूट्यूब चैनल शेयर करो, दूसरों को फॉरवर्ड करो, क्योंकि विदाउट एनी चार्ज ये आप ऑनलाइन सब कुछ पढ़ रहे हो। So have a good day friends, tata bye bye, see you.